हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Exam Is On पे। तो NABARD Grade A 2021 phase one हो चुका है, अब फेज टू होना है। देखिए, फेज वन एग्जाम के बाद फेज वन के रिजल्ट तक एक बहुत बड़ा केओस रहता है, क्योंकि कट ऑफ के आसपास वाले जो स्टूडेंट्स होते हैं वो बहुत कंफ्यूजन में रहते हैं। अदरवाइज जिनका सपोज करिए इस बार जैसे मेरिट सेक्शन में जिनका 58 के आसपास आ रहा है वो तो थोड़ा सा श्योर है कि भाई इतना कट ऑफ नहीं जाएगा, या 55 प्लस आ रहा है। लेकिन जिनका 48 से 54 के बीच में आ रहा है वो लोग काफी ज्यादा परेशान हैं कि क्या होगा। इस चक्कर में उनकी स्टडी बिल्कुल ब्रेक है। स्टडी तो खैर इन लोगों की भी ब्रेक है, क्योंकि थोड़ा सा गैप लिया है मैंने भी, इन लोगों ने भी, ताकि आराम से प्रिपरेशन करें। फेज टू की स्ट्रेटजी आज मैं डिस्कस करूंगा NABARD Grade A 2021 के लिए। फेज टू में हमें क्या पढ़ना चाहिए, क्योंकि सिलेबस चेंज हुआ, सिलेबस नहीं पैटर्न चेंज हुआ है एग्जाम का, सिलेबस सेम है, यानी फैक्ट्स फिगर्स आपको वही रटे होने चाहिए, मतलब याद होने चाहिए, ताकि आप उनको एसे में, आंसर राइटिंग में, सब में यूज कर पाएं। अगर आपके पास फैक्ट्स नहीं होंगे तो फैक्ट्स देखिए जान होते हैं आपके आंसर राइटिंग की। अगर आपके पास फैक्ट्स ही नहीं है तो आपका आंसर जो है बेकार हो जाएगा। NABARD phase two strategy discuss करें उससे पहले हम पिछले साल की सेक्शनल कट ऑफ देख लेते हैं, क्योंकि सेक्शनल कट ऑफ से एक अंदाजा मिल जाएगा। मैंने nabard expected cut off के लिए वीडियो बनाई है, लेकिन स्टूडेंट्स अभी भी कंफ्यूजन में है। तो अगर सेक्शनल कट ऑफ देख लेंगे तो एक क्लैरिटी उनको ये मिल जाएगी कि हाँ हमें प्रिपरेशन करनी चाहिए, हमें डाउट में नहीं रहना चाहिए। क्यों? चलिए सेक्शनल कट ऑफ 2020 के लिए बात करते हैं। सेक्शनल कट ऑफ 2019, ये दोनों दी हुई हैं। अब आप देखिए, सिर्फ हम मेरिट सेक्शन की बात करेंगे, नॉर्मल सेक्शन की नहीं। ये है मेरिट सेक्शन, General Awareness 1.75 गई थी सेक्शनल कट ऑफ 2020 में, ESI में 2 और ARD में 1। वहीं नॉन मेरिट सेक्शन की बात करें, जो इस बार नॉन मेरिट सेक्शन है, पिछली बार मेरिट सेक्शन था, उसमें देखिए आप इंग्लिश में 8.1, 8.5 जाती थी सेक्शनल कट ऑफ, कंप्यूटर में 3.2 जाती थी, 3.25, रीजनिंग में 2.25 और क्वांट में 1। जो इंग्लिश 8.5 है ना, इसने पिछले सालों में कट ऑफ बढ़ा रखी थी। यहाँ देख रहे हैं आप, सेक्शनल कट ऑफ कितनी है, 10.75, यानी इंग्लिश में अगर आप इतना पाते हैं तभी सेक्शनल कट ऑफ बीट कर पाएंगे। और सेक्शनल कट ऑफ अभी भी इसमें यही रहने वाली है, इसमें कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, लेकिन मेरिट कट ऑफ आपकी ड्रॉप हो जाएगी। जब ये आपकी सेक्शनल कट ऑफ इसके हिसाब से आती थी तो ओवरऑल कट ऑफ आपकी 118 से 125 के बीच में जाती थी। अब सेक्शनल कट ऑफ सिर्फ इन्हीं तीन सब्जेक्ट से होगी। तो मैंने पिछली बार भी वीडियो में कहा था, इस बार भी कह रहा हूं, अगर आपके 50 प्लस हैं तो किसी से कोई सलाह लेने की जरूरत नहीं है, आपको अपनी फेज टू की प्रिपरेशन स्टार्ट करनी चाहिए। और उसके लिए क्या करना चाहिए वो हम डिस्कस करेंगे इस स्लाइड में।
इस बार पेपर का पैटर्न थोड़ा सा चेंज हुआ है। जनरल इंग्लिश तो हम लोग वैसे ही हैं, कोई हमें डाउट नहीं था कि कैसा होना या कैसा। देखिए पेपर वन में जनरल इंग्लिश आएगी, तीन क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, कीबोर्ड का यूज करके आपको टाइप करना होगा। ये तीन क्वेश्चन आपके लिए हमेशा की तरह जैसे कॉम्प्रिहेंशन रहेगा, फिर प्रिसाइज राइटिंग रहेगा और एसे। एसे में कम से कम सपोज करिए दस टॉपिक या बीस टॉपिक मैं करवा दूंगा, ऐसे ऐसे आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आपकी हो जाएगी, तो उनको आप फेज टू में भी यूज कर सकते हैं और एसे में तो यूज कर ही सकते हैं, क्योंकि आंसर राइटिंग प्रैक्टिस का फायदा यही है कि सपोज करिए एमसीक्यू है तो एक ऑप्शन को दूसरी जगह नहीं यूज कर सकते, लेकिन आंसर राइटिंग प्रैक्टिस में ये है कि सपोज करिए ए से जो आप पढ़ के गए थे वो यहाँ नहीं आया, लेकिन जो सेकंड पेपर है उसमें कुछ ऐसा फैक्ट्स आ गए जहाँ आपको यूज करना है तो आप यूज कर सकते हैं। तो इंग्लिश में सेम चीज है। इंग्लिश के लिए मैंने आपसे बोला था कि आपको आपकी इंग्लिश स्ट्रांग होनी चाहिए। एसे के लिए मैं आपको टॉपिक भी दूंगा और जब आप उधर से लिख के मेरे को भेजेंगे, जैसे पिछली बार भेजा था, अभी आरबी ग्रेड भी भेजा था, वैसे आप करेंगे तो मैं ये भी बताऊंगा कि और कैसे इंप्रूव हो सकता है। मैं कोई मास्टर तो हूं नहीं, लेकिन हाँ उसको इंप्रूव करने की कोशिश मैं जरूर करता हूं कि ऐसे बेहतर कैसे दिखे, एक ऐसे कैसा होना चाहिए। अब आते हैं पेपर टू, इसमें दो सेक्शन कर दिए हैं। एक तो पहली बात है आपका एमसीक्यू ऑब्जेक्टिव टाइप, उसमें आपके थर्टी क्वेश्चंस रहेंगे फिफ्टी मार्क्स के, थर्टी क्वेश्चन रहेंगे फिफ्टी मार्क्स के। तो इसमें तो हम लोगों को टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं, क्योंकि ये जो थर्टी क्वेश्चन रहेंगे इसमें फोर्टी प्लस हम लोग स्कोर करने में सक्षम हो जाएंगे जब तक आपका फेज टू का फॉर्म फिल किया जाएगा फाइनल फाइनल यानी एडमिट कार्ड जब आपका आएगा तो आप आराम से फोर्टी प्लस स्कोर करने में सक्षम होंगे। इतना तो हम लोग पढ़ चुके होंगे। अभी से पहले से लगभग सिक्सटी फोर के आसपास वो मॉड्यूल अवेलेबल है, और अब जो हम लोग शुरू करने जा रहे हैं उसमें योजना कुरुक्षेत्रा, स्कीम्स, इंडेक्स, उनको भी ले रहा हूं मैं। हाल अब देखिए फेज टू के लिए जो प्रिपरेशन हो रहा है, एक तो इनरोल्ड स्टूडेंट्स का हो गया। इनरोल्ड स्टूडेंट के लिए मैंने पहले ही बोल रखा था पिछली बार ही कि स्कीम्स की अलग से वीडियो आपको दूंगा, भले ही ESI ARD regular में वो अपलोड की जाए, लेकिन स्कीम का बेसिक्स क्लियर करने के लिए मैं आपको स्कीम्स की अलग से वीडियो यानी प्लेलिस्ट प्रोवाइड करूंगा। फिर इंडेक्स रिपोर्ट, इनकी आपको अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जो इनरोल्ड स्टूडेंट उनकी बात कर रहा हूं। योजना कुरुक्षेत्रा आपको कंसाइज योजना कुरुक्षेत्रा जनवरी से अवेलेबल रहेगा आपकी वेबसाइट पर, यानी इनरोलमेंट के बाद जब आप लॉगिन करते हो तो वहां पे आपको योजना कुरुक्षेत्रा की प्लेलिस्ट अलग से मिल जाएगी। अलग से भी देखिए, अलग से डालने से ये रहेगा कि आप लोगों की क्लियरिटी रहेगी, हाँ सर ने पढ़ाया, नहीं तो अगर मैं उसी में पढ़ा दूंगा ESI ARD regular में तो आप कहोगे क्या। अब इसका देखिए अभी तक क्या होता था, पीआईबी योजना कुरुक्षेत्रा सब एक ही में रहता था, लेकिन अब योजना कुरुक्षेत्रा मैं अलग कर रहा हूँ। हालांकि स्कीम्स को अभी भी मैं ESI ARD रेगुलर में लेके चलूंगा, ताकि एक बार आप उससे पढ़ें और फिर स्कीम्स को यहाँ के यहाँ से आके पढ़ें तो आपका रिवीजन हो जाए। तो जो, जो इनरोल्ड हैं उनके लिए कोई टेंशन नहीं, क्योंकि उनको टेलीग्राम पे मेरा नंबर भी रहता है, चैटिंग भी कर सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं, पचास हेल्प रहती है। नॉन इनरोल्ड स्टूडेंट को क्या करना चाहिए, अब इनरोल्ड स्टूडेंट के लिए देखिए, पहली बात तो डेली Current Affairs आपका जून से कंप्लीट ही होना चाहिए। पीआईबी मैं देखने के लिए आपसे नहीं कहूँगा, लेकिन अभी आपके पास फ्री ऑफ फ्री टाइम है तो अभी आप पीआईबी जो पुरानी पड़ी है उनको देख डालिए, और जो मैं अपलोड करने जा रहा हूँ कल मॉर्निंग से वो भी आप पीआईबी देखते जाइए। लेकिन जब आपका फेज वन निकल जाए तो आप पीआईबी डेली पे फोकस करिएगा, बाकी अदर मॉड्यूल्स पे फोकस करिएगा। लेकिन जो नॉन इनरोल्ड स्टूडेंट हैं उनको डेली Current Affairs, पीआईबी, पीआईबी के साथ साथ वेबसाइट पे योजना कुरुक्षेत्रा का पीडीएफ पढ़ा, लेकिन वो सिक्सटी पेजेस का है। इनरोल्ड स्टूडेंट्स के लिए तो मैं उसका कंपाइलेशन दे रहा हूँ, वो एटीन पेज में उसको प्रिसाइज करके बना रहा हूँ मैं, ठीक है, एटीन फिफ्टीन पेज में जो फैक्ट फैक्ट है इंपॉर्टेंट उनको। लेकिन जो नॉन इनरोल्ड हैं स्टूडेंट्स वो जाके योजना कुरुक्षेत्रा आप डाउनलोड कर सकते हैं वेबसाइट से, उनको पढ़िए। अभी आप लोगों के पास टाइम है, जो रिजल्ट का वेट करना चाहे वो इनरोल्ड हो या फिर नॉट नॉन इनरोल्ड हो, वो जाके योजना कुरुक्षेत्रा डाउनलोड करें। आंसर राइटिंग प्रैक्टिस के लिए जरूरी है कि आप उनको ढंग से पढ़ें। ढंग से पढ़ेंगे तभी आपको पता चलेगा कि हमें ऐसे कैसे लिखना चाहिए, हमें आंसर राइटिंग कैसे करनी है, वोकैब क्या यूज होनी चाहिए, फैक्ट्स कैसे यूज होने चाहिए ताकि ज़्यादा यूज ना हो पाए। वही एडिटोरियल डिस्कशन, एडिटोरियल डिस्कशन देखिए अगर आप करना चाहते हैं, मैं तो करवाता नहीं हूँ, और मेरे ख्याल से अगर यूट्यूब प्लेटफॉर्म की बात की जाए तो सबसे अच्छा एडिटोरियल डिस्कशन अगर कोई करवाता है तो ओनली I S, जो आपके सुमित रेवारी सर हैं, वो बेहतरीन आपका एडिटोरियल डिस्कशन करवाते हैं। तो लास्ट थ्री मंथ का अगर आप कर लेते हैं तो आपकी आंसर राइटिंग एबिलिटी बहुत बेहतरीन हो जाएगी। ये मैं बोल रहा हूँ, अगर आप करते हैं तो एक्सट्रीमली बेनिफिशियल होगा आपके लिए। बाकी सजेशन है, आपको मानना या नहीं मानना है। जो इनरोल्ड स्टूडेंट है उनके लिए तो एमसीक्यू प्रैक्टिस तो होगी ही, साथ में आपका आंसर राइटिंग प्रैक्टिस तो मस्ट है, वो तो होनी ही है। जैसे ही आपका फेज वन का रिजल्ट आ जाएगा, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस मैं स्टार्ट कर दूंगा। तो सारी क्लैरिटी है मुझे कि क्या करना है, आप बस वो करते ये है जो मैं आपको बोलूँ। लास्ट जब फेज वन से पहले मैंने आपसे बोला था कि जून से डेली Current Affairs और पीआईबी, उसके बाद ESI ARD जिन्होंने रेगुलर नहीं किया उनके लिए बोला था मैंने ना करो, अब टाइम नहीं है। लेकिन ESI ARD static module, budget economic survey, daily Current Affairs और पीआईबी जिसने कर लिया होगा तो उसको पता है कि कितना एग्जाम में आया है, उसको बोलने की जरूरत नहीं है। तो आप निश्चिंत रहिए। फेज वन, फेज टू, देखिए इंग्लिश के लिए मैंने बोला था कि आपको प्रैक्टिस तो करनी पड़ेगी, हाँ मैं हेल्प जरूर करूंगा इंग्लिश में, और फेज टू में तो मैं पूरी हेल्प कर सकता हूँ क्योंकि उसमें आंसर राइटिंग ही करनी है, मैं उसको चेक कर सकता हूँ। फेज वन में आ-, आपको पता ही है इंग्लिश कैसी आती है, तो उसमें मैं वैसे भी हेल्प नहीं कर सकता था आपकी। अब फेज टू में मेरी पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि मैं आपकी हेल्प करूँ। आप आंसर राइटिंग मतलब कि आंसर राइट करके देंगे, लिख के देंगे, मैं उसको चेक भी करूंगा और बताऊंगा इंप्रूवमेंट कैसे हो सकती है। चलिए मिलते हैं कल मॉर्निंग में पीआईबी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। हेलो दोस्तों।